नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, jhanjharpur से mahrail के बीच एक बड़ी अपडेट आ रही है और उसी अपडेट को मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि क्या अपडेट है। तो वीडियो पे बने रहिए एंड तक। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की हर अपडेट पाने के लिए। तो jhanjharpur जंक्शन से mahrail स्टेशन तक CRS निरीक्षण की तारीख जो है वो जल्द आने वाली है और ये कह रहे हैं वीरेंद्र कुमार, रेल विभाग के पीआरओ हाजीपुर का कहना है। लोखा रेलखंड में mahrail स्टेशन तक रेल पटरी elintment ka kaam अंतिम चरण में है और हाई टेक्नोलॉजी वाले इंजन मशीन से रेल पटरी का अलाइनमेंट किया जा रहा है। ज़रूरत के मुताबिक जो है पटरी भी बदली जा रही है, बोल्डर के सहारे elintment को मजबूती दी गई है और jhanjharpur जंक्शन और mahrail स्टेशन तक सभी पुल पुलिया और स्टेशन का रंग रोगन का काम भी जो है वो शुरू कर दिया गया है। अधिकारियों के अनुसार जल्द इन स्टेशनों के बीच CRS निरीक्षण होगी और CRS निरीक्षण के बाद रिपोर्ट आते ही पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन शुरू कर दिया जाएगा। mahrail स्टेशन तक पैसेंजर ट्रेन दौड़ाने का काम पहले चरण में और कम से कम दो महीने के अंदर ये काम जो है वो किया जाएगा। दो महीने के अंदर ट्रेन जो है वो दौड़ने लगेगी, जबकि अगस्त महीने तक vachaspatinagar तक भी ट्रेन चलाने की का जो है वो टारगेट है। jhanjharpur जंक्शन से mahrail की दूरी सात किलोमीटर है, जहां रेल पटरी का अलाइनमेंट भी अंतिम रूप जो है वो ले लिया गया है। तो बहुत ही जल्द दो महीने के भीतर mahrail तक आपको ट्रेन देखने को मिलेगी। जिस तरह से काम की रफ्तार है, जिस तरह से काम चल रही है, लगातार हर अपडेट आपको हम पहुंचाते आ रहे हैं। अपने सहयोगी बिरजू ठाकुर की मदद से हर अपडेट आप तक जो है वो पहुंच रही है। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रख लीजिए, ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो और हर अपडेट जो है आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। आपको ये अपडेट कैसा लगा, ये रिपोर्ट कैसी लगी और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए Bihar Express यूट्यूब चैनल।